तो आज में फिर से आपके सामने कुछ इंपोर्टन्स कंपानी के अपडेट सेयर करने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा लास तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जुरू के लिजिएगा कंटियुसली इनफोर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल को पर बने देखिएगा तो चलो देख लिए कौनसा कौनसा कंपानी है इस बेड़े के अंदर फर्स्ट जो कंपानी है जिसके नाम है रेल्टेल कॉर्पोरेशन पारें के बारे में बात करो तो तो देखा ज सर्विसेस के उपर कमपनी 75 पर्शन बिजनेस कर रहा है और बाकी प्रोजेक्ट वर्क सर्विसेस के उपर 22.6 पर्शन के आसपास तो कमपनी के उपर एक पॉजितिव पॉइंट मुझे जो देखने को मिला 2019 में कमपनी के जो टोटल काफेक्स है मतलग कुद का जो फांड इसू किया गया था 83 करोड 2020 में कोबीड के टाइम में थोड़ा सा काम हो गया 111 करोड के आसपास और 2021 में वह बढ़के हो चुके थे 89 करोड और 2022 में एक सो पंदा करोड बना और 2023 में 175 करोड से भी जादा बन चुके है करेंड जो यर है करेंड जो टील्टू मांध है तो जो करेंड क्वाटर है यहां पर देखा जाए तो 231 करोड का कैपेक्स देखनों का मिला तो यहां पर कहनें का मतलब बैए कंपनी जब खुद के कैपेक्स को बढ़ाते चले जा रहें तो मतलब न कुछ और office open कर रहे है तो इसका मतलब business बढ़ाने का आपका target है तो उसली तरहे आप एह capex बढ़ाने मतलब कुछ ना कुछ से बढ़ा होने का target है तो rental के उपर में इक ही भात कहोंगा rental corporation के उपर कि उसका market cap है वो 14,400 Krp के आसवास देखने को मिला कंपानी की जो P-Rissue है आज बो P-Rissue के देखेंगे तो P-Rissue Top Level में है और यही कंपानी के लिए एक पर उस तरीके से कुछ माहल नहीं बना क्योंकि माहल तो बना था फिरसे वह रीबैक कर चुके है क्याकि इसके इसके उपर बहुत बाद टेड बना और बहुत बाद मैंने टेड लिया आपके साथ भी शैर भी किआ सांक चिजों को समजने के लिए सोचने के लिए यहां पर देखिए फिर से एक बार एक रेंच क्रेट हुआ, एक ही रेंच के अंदर कमपानी बहुत बाट एंटी किया, एक्चुली रेंच जो है, वो मैं आपको आपकर दिखा दू, तो एक्चुली रेंच बनना है कुछ इस तरीके से, क्योंकि यहां से ही कमपानी का जर्नी होना स्टार्ट हो चुके थे, तो इसी लेवल कमपानी के एक बिक सपोर्ड है, उपर साइड में रेजिस्टन्स है, नीचे क्या है, सपोर्ड है, फिर से resistance तक गया उसके बाद देखे आपे क्या हो ब्रेक आउट हुआ ब्रेक आउट होने के बाद company एक बाद नीचे आए और देखे यहां से अगर re-back करके कोई भी green candle दीखे next day में अगर इसके उपर कोई green candle बने तो obviously इसके उपर मैं जोरू एंटी लूँगा और मेरा stop loss इसके नीचे रहेगा और मेरा target यहापे जो length है इसका 1 to 3 sugar जोरूर में target लेकर चलूँगा तो मैं जोरू काऊंगा इस company के उपर मेरा जो decision है वो तब लोँगा जब मुझे candle button दीखे की के company के जो फिलाल के जो quarter result है वो मुझे बहुत सांदार दीखा 454 करोड से 668 करोड तक बना और expense को company control करने के बाद net profit 32 करोड से double हो चुके है 62 करोड तक बन चुके है मतलब profit यहापे double हो चुके है और profit double होने के कारण profit 2x होने के कारण company के उपर एक best तरीके से आपको situation देखने को मिला है और इसी मतलब data के आधार के हिसाब से मैं एक बात आपको बता दूँ companies के उपर अच्छा कासा momentum journey coming times में आने वाले है तो मैं आपको जोरो request करूंगा आप directly companies के उपर technical को use करके काम मत करेगा सारे चीज़ों को आपकी हिसाब से verify करिए और उसके बाद काम करिए नेक्स जो company उसका ना में राजे से export इसके उपर हर दिन एक दिन positive दूजरे दिन negative आपको देखने को मिली जाएगा क्योंकि अभी भी इस company के उपर big pressurize अभी भी देखने को मिला है तो continuously sale of company को पर होता चला जा रहा है क्योंकि जब company इस range को इस range का मतलब है 100 sorry 343 जो level था उस level को जब breakdown किया उसके बाद नीचे आ रहा था और नीचे आने के बाद उपर जाने का कोशिस किया इस level को retest किया उसके बाद धिरीदेगर वो नीचे आ रहा है नो नीचे आने का मतलब क्या है company अगर correction हुआ तो कहा तक आएगा तो यह जो level है 240 से लेकर 225 लेवल तक यह जो level है इस range तक आने का वो कोशिस करेंगे इसी level से company लगाता downside में टेड़ करना स्टार्ट कर चुके है तो मेरे कहने का मतलब है कि company के उपर एक pressurize obviously देखने को मिला इस pressurize को company किस तरीके से handle करेंगे किस तरीके से recovery करेगा वो आपको बाद में ही देखने को मिल जाएगा तो मैं जोरू कहूंगा company के उपर अभी समल के काम करिएगा क्योंकि company का हालत अभी उतना अच्छा नहीं है क्योंकि company का जो financial later है वो इस बार company sales पिछले quarter के तुन्हा से double करने के बाद भी company सबसे कम profit किया सिर्फ 12 करोड का जो पिछले बार 45 करोड के आसपास profit हुआ था तो lowest profit कभी नहीं हुआ इसका मतलग company के उपर एक big pressure तो ही कि नहीं तो company के उपर अच्छा कासा profit देखने को मिल जाते और हाँ एक बात में और भी notice आपको करा दू कि company अभी देखे 2% 3% के आसपासी tax दे रहा है टेक्स अगर उसको ज्यादा देना पड़े तो company का profit margin और भी कम हो company के उपर भरोस्ता तो करते हैं mutual fund के पास छोटे मोट होल्डिंग है बाकि FS के पास अच्छा कासा holding है तो राजे शेक्स वर्ट के उपर सबसेदा holdings promoter के पास है उसके बाद public के पास है हाँ आदस के पास भी है मतलब जो डियाइस है domestic investor है उसके पास भी 11 person के आसपास holding है तो इस सारे चीज़ों को समझ कर इस company को पर decision लेना directly blindly किसी company इसको पर trade मतले लेना कि हाँ एक लंबा गिरावट हुआ है तो सस्ते में मिल रहा है तो चलो buy कर लू ऐसे हमेसा आपको profitable trade नहीं देगा कभी-कभी आपको big losses भी देगा क्योंकि जीस तरीके से volume हो रहा है selling का तो इसका नामे KPIT Technologies Limited देखे KPIT Technologies के बारे में बात करूँ तो नेक्स चो कमपाने उसका नामे KPIT Technologies Limited कमपानी देखा जाए तो एक large company बनने जा रहा है और company अभी धीर धीर करके growth कर रहा है धीर धीर मतलब बहुत पहले से लंबा journey हो चुका है अभी एक जगा पर वो रुके हुए है उसके बाद फिर से एक लंबा journey होने का chances भी है कि आटो सेक्टर बहुत तेजी से growth कर रहा है और आप सब जानते है Nifty Sensex lifetime high के उपर है तो जब market, overall market index lifetime high के उपर है तो सोचिए एक बहुत बड़ा positivity आपे बाकी companies के उपर देखने को मिलेगा देखे economy के लिए अगर किसी countries का हलत अच्छा है तो उस जगा पे पर capital income बढ़ जाएगा पर capital income बढ़ गया तो हर लोगों के मन में दो चीज होते है पहले घर बनाने का दूसरा कोई गाड़ी खरीदरी करने का तो इस तरीके से situation में जब लोग गाड़ी जाद से खरीदरी करेंगे तो उस time में उससे जूड़े जितने सारे companies है उसका फायदा मिलेगा आप सब सोच रहे कि मान के चले कोई Tata Motors का गाड़ी खरीदरी की है तो Tata Motors तो growth होगा ही उसके साथ Tata Motors को जो बाखी companies services देते है उसका भी फायदा होगा तो KPID technologies जो technology business के उपर काम करते है artificial intelligence के उपर काम करते है digital solutions के उपर काम करते है व अगर में इस data को आपके साथ share करूँ तो आप खुदी यह आपे देख सकते है यह company के जो business है वो US में 39% यूरोप में 40% और रेस्ट आप वर्ल में 21% company सबसे दो services देते है passenger cars को उसके बाद commercial उसके बाद आधार्स के उपर तो company के जो revenue आ रहा है वो किस-किस पोजेट को किस-किस services के उपर है वो आप देख सकते है तो कहने का मतलब है यह company के जो business है वो बहुत तेजी से growth तब करेगा जब उस country का economically growth करेंगे तो अभी इंडिया इकनोमी के लिए growth बहुत तेजी से बढ़ रहा है और आप सब जानते है 3 trillion dollar भी crossover कर चुके है और target है 2023 के अंदर-अंदर economically world के third largest countries बनने वाल है GDP के हिसाब से तो अगर इस तरीके से growth हुआ तो सोचिए सारे companies का किस basis में growth होगा हाँ यह नहीं कि penny stock भागते चले जाएंगे ऐस को छोड़ दीजिए आप अच्छे company के उपर research करिए जैसे KPIT मेरे हिसाब से मेरे खुद के opinion आपको बता रहा हूँ company बहुत सांदर मुझे लगता है क्योंकि company के उपर कभी भी आपको sales में हर साल में आपको growth देखने को मिलेगा कभी भी आपको कमिया देखने को नहीं चले के बेश्ट तरीके से एक company का पार्फरमेंस देखने को मिला उसके साथ साथ और एक चीज में आपको बता दू कंपानी को जो reserve है वो भी देखिए यापर बढ़ता हूँ देखने को मिले और बॉरिंग्स यापर घटता हूँ देखने को मिले घटता हूँ गलत होगा company क invest और बारिंग्स जाधा हुआ फिर उतना जाधा बारिंग्स नहीं है कि कि company की हाथ में जो पैसा है वो कितना है यहाँ पर जूरू एंटी लोंगा और मुझे लग रहा है यहाँ पर ब्रेकाउट होगा और जो इसका साइज है का आपका साइज था मारकिंग करके में अगर उसको उपर बठा दू अगर ब्रेकाउट चल रहा है आभी किस तरीके से performance company कर रहा है सारे जानकरे मैं आपके साथ share कर पाऊ तो इसलिए वीडियो में आपके साथ share करता हूँ तो वीडियो अच्छे लगे तो please like करना और चैनल को subscribe करना मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यबाद